तो भैया Siya Ke Ram हो या कितनी भी रामायणें आज तक बनी हैं, उनकी भाषा वही रही है और उस टाइम की जनरेशन ने उसको वैसे ही एक्सेप्ट कर कर बड़े प्रेम से देखा। मॉडर्न Ramayan के नाम पर हम भाषा से खेल लेंगे, हम हम पात्रों से खेल लेंगे। आप प्रेजेंटेशन नया कीजिए, आत्मा तो वही रखिए। मॉडर्न Ramayan का सार और तत्व तो वही रहेगा, पात्र तो वही रहेंगे, उसकी आत्मा तो वही रहेगी। आप नया क्या करेंगे? प्रेजेंटेशन नया करेंगे, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल। क्रिएटिव लिबर्टी के नाम पर आप हमें तोड़ मरोड़ कर मत दिखाइए, क्यों? क्योंकि हम पढ़ चुके हैं चीज़ें, हम देख चुके हैं चीज़ें। एक्सक्यूज़ देना शुरू करें कि हमने तो ये सब कुछ करा ही नहीं, हमने तो ऐसा बनाया ही नहीं, मैंने तो नहीं सुनी ऐसी Ramayan. अ, तो अगर आज की जनरेशन के लिए बना रहे हैं तो फिर जिम्मेदारी और बढ़ जाती है। तो क्या ये हमारी जिम्मेदारी नहीं कि हम उसे सही तरीके से पर्दे पर दर्शाएं? जनता मूर्ख बनती नहीं है, वो बहुत होशियार है। तो अब जो है ना, वो हिंदू सेंटीमेंट ने एकदम क्लियर कर दिया है कि आप हमें मूर्ख मत बनाइए।
हाय आशीष, बहुत बहुत स्वागत है आपका Bol Bollywood में। एंड you know Ram का किरदार निभाना एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, जिस रिस्पॉन्सिबिलिटी को आपने निभाया है। Siya Ke Ram में जब आपने किरदार निभाया था राम का, तो uh, क्या चल रहा था दिमाग में? क्योंकि you know जब हम किसी माइथोलॉजिकल शो करते हैं या कोई फिल्म करते हैं या सीरीज़ करते हैं, एक प्रेशर आ जाता है क्योंकि ऑडियंस आपको उस रूप में देखने लगती है। जैसे रामानंद सागर की Ramayan आई थी, आज भी अ, अरुण गोयल जी है, उनको गोविल जी को अ, राम के अवतार में देखा जाता है, दीपिका जी है, उनको सीता के अवतार में देखा जाता है। तो एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है as an artist, as an actor. What do you want to say regarding this?
नहीं, डेफिनेटली जब हम किसी भी ऐतिहासिक या हम किसी भी पौराणिक कैरेक्टर्स को प्ले करते हैं तो वो पात्र नहीं होते हैं केवल। मतलब जैसे हम फिक्शन कैरेक्टर्स निभाते हैं दूसरे, तो उसमें आप बहुत सारी चीज़ें क्रिएटिव फ्रीडम के नाम पर कर लेते हैं कि चलो ठीक है, हम हमारी तरफ से कुछ चीज़ें ऐड कर लें या सब्ट्रैक्ट कर लें, तो वो फ़र्क नहीं पड़ता है। पर जैसे ही आप आ, आ, हमारे जो स्क्रिप्चर्स में लिखे हुए पात्र हैं, कैरेक्टर्स हैं, हम उन्हें प्ले करना शुरू करते हैं, तो एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी, रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है कि आप एकदम ट्रू टू डिपिक्शन रहें। कि आप क्यों, क्योंकि क्या है, वो सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, वो ऐसा नहीं है कि हम अपने मन से गढ़ रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें बहुत डिटेल में सब कुछ लिखा गया है। तो जिम्मेदारी बहुत बड़ी होती है और वो इसलिए भी होती है क्यों, क्योंकि इन सारे पात्रों की, स्पेशली जब आप Ramayan कर रहे हैं, तो लोगों का ना श्रद्धा भाव बहुत ज़्यादा जुड़ा होता है और आ, मतलब इस कदर तक जुड़ा है श्री राम के साथ कि हम हाय हेलो में हम राम राम बोलते हैं, जब कोई गुजर जाता है तो हम राम का नाम लेते हैं, जब कुछ गलती से लग जाता है तो मतलब हे राम, तो निकल जाता है। वो उस कदर हमारे ज़मीन और हमारे ज़िंदगी से जुड़ा हुआ है, सिर्फ नाम भर।
तो जब ये आप निभाते हैं तो आपकी ज़िम्मेदारी और बहुत बढ़ जाती है कि आप उसको उसी श्रद्धा भाव से पहले तो देखें और बनाएं, प्लस उसको ट्रू टू डिपिक्शन रखें। सब लिखा हुआ है, कैसे दिखते थे, कैसे थे, क्या बोलते थे, यहाँ तक कि तरकश था, तरकश में क्या था वो सब लिखा है, धनुष का नाम लिखा है, क्या पहने थे, वलकल धारण किए थे तो वलकल ही धारण किए थे, ये सब लिखा है। तो इसमें क्रिएटिव लिबर्टी कहाँ से आ जाएगी? ये सब तो रिसर्च का काम हो गया। तो जब जो लिखा है उसको एज it is बना दीजिए, सिर्फ उतना ही काम है कि श्रद्धा भाव से बना दीजिए। फिर आप मत बोलिए कि you know creative liberty और हम ऐसा करते हैं वैसा करते हैं। That's about it.
इन सारी चीज़ों की शुरुआत हुई फिल्म Adipurush के साथ में। फिल्म रिलीज़ हुई जहाँ पे क्रिएटिव लिबर्टी की आप बात कर रहे हैं। मेकर्स का कहना है हमने मॉडर्न मॉडर्न Ramayan बनाया है। मॉडर्न नाम की चीज़ पहली बात तो इस तरीके की स्टोरीज़ में होती नहीं है। दूसरी बात यह है जिस तरीके के डायलॉग्स फिल्म फिल्म के अंदर यूज़ किए गए हैं। Manoj Muntashir ने जी ने कहा कि हमने हमारे दादा परदादाओं से इसी तरीके से Ramayan सुनी है। वेल एज राम आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में?
मैंने तो नहीं सुनी ऐसी Ramayan, आ, और आ, इस इस प्रकार से अगर सुनी भी है आपने तो क्या ये हमारी ज़िम्मेदारी नहीं कि हम उसे सही तरीके से पर्दे पर दर्शाएं या हम उसे उस तरीके से नई जनरेशन तक लेकर जाएं ताकि वो उतनी ऑथेंटिक लगे? क्यों? क्योंकि अगर हम पढ़ते लिखते हैं, अगर हम आ, सिनेमा देखते हैं तो हमें इस बात का तो एहसास है आज कि आज की जो जनरेशन है वो पढ़ने में कम और देखने में ज़्यादा विश्वास करती है। तो अगर आज की जनरेशन के लिए बना रहे हैं तो फिर ज़िम्मेदारी और बढ़ जाती है। अगर हम ये कह ही रहे हैं कि हमने मॉडर्न जनरेशन के लिए या आज की जनरेशन के लिए बना रहे हैं, तो मॉडर्न Ramayan क्या होती है? मॉडर्न Ramayan का सार और तत्व तो वही रहेगा, पात्र तो वही रहेंगे, उसकी आत्मा तो वही रहेगी। आप नया क्या करेंगे? प्रेजेंटेशन। नया करेंगे टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल। नया सिर्फ ये भर हो सकता है। अब आप ये बोलेंगे कि हम भाषा आज की जनरेशन के हिसाब से करेंगे, तो भैया Siya Ke Ram हो या कितनी भी रामायणें आज तक बनी हैं, उनकी भाषा वही रही है और उस टाइम की जनरेशन ने उसको वैसे ही एक्सेप्ट कर कर बड़े प्रेम से देखा है। तो हर जनरेशन ने उसको उसी प्रेम से देखा है। Siya Ke Ram आज भी, जैसे आपने कहा, फिर से लोग देखने लगे। आज भी रीरन होता है हर अलग चैनल पर, अलग अलग देशों में आज तक चल रहा है, तो उतना ही रेलेवेंट है। भाषा उसकी एकदम सटीक है, संस्कृत है, हिंदी है, जो उस समय इस्तेमाल होती थी। यहाँ तक कि म्यूज़िक में आज भी चौपाई हैं, दोहे हैं जो ऑथेंटिक हैं, तो वही है उसके अंदर में।
जो हम पुरानी कहानियाँ बनाते हैं, उनकी खूबी यही है ना कि वो ऑथेंटिक होते हैं और हमें उस दुनिया, उस कहानी से रूबरू कराते हैं जो उस समय घटी, उस समय हुई। तो ये तो हमारी ज़िम्मेदारी है कि उसको एज it is दिखाएं हम जैसी है। मॉडर्न Ramayan के नाम पर हम भाषा से खेल लेंगे, हम हम पात्रों से खेल लेंगे। आप प्रेजेंटेशन नया कीजिए, आत्मा तो वही रखिए।
You know as मतलब उसी अ, किरदार को प्ले करना या उसी तरीके के शो का हिस्सा होना कितना एक्साइटमेंट लाता है या कितना डिसअपॉइंट करता है जब you know इस तरीके की फिल्म आती है जहाँ लोग उसे क्रिटिसाइज़ करते हैं या फिर देखने में चीज़ों में मतलब उस तरीके के कैरेक्टर्स में गलती हो या स्टोरी में गलती हो, कितना डिसअपॉइंट करता है और फिल्म कितना एक्साइट करता है?
तो डिसअपॉइंट तो करता ही डेफिनेटली। क्यों? क्योंकि as a part of the industry आप चाहते हैं कि इस तरह की फ़िल्में बने और चलें। बहुत इंपॉर्टेंट है चलना, कि लोग थिएटर में आएँ, फ़िल्में देखें, पर फिर उनको बुलाने के लिए हमें ज़िम्मेदार होना पड़ेगा एज फिल्म मेकर्स और एज एक्टर्स कि हम उन्हें अ, अब क्या हो गया है ना कि पहले क्या था कि अ, लोगों को हम फिल्म मेकर्स ऐसा समझते थे कि अ, जब हम छोटे थे कि सिर्फ एक ही मीडियम था सिनेमा उस समय। थिएटर में कुछ चुनिंदा फ़िल्में आती थी, लोग वही देखने जाते थे, तो जो बनता था, ब, ब, जो भी बना दिया जाता था लोग जाकर देख लेते थे। अब लोगों के पास में मीडियम बहुत है, लोगों के पास में देखने के लिए कंटेंट बहुत है और कोरिलेट करने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं। सब कुछ इजीली अवेलेबल है गूगल के ऊपर, सब कुछ इजीली अवेलेबल है इंटरनेट के ऊपर। तो अब ना लोग जो होते हैं वो कंपैरिजन और लोगों को ना कोई चीज़ें ढूँढने में समय नहीं लगता है कि पहले हम उनको दिखा देते थे ये देख लो तो देख लेते थे। अब ना जनता मुखर हो गई है, उनको जो चीज़ नहीं देखनी है, जो उन्हें पसंद नहीं आता है, वो खुले में वो बताती भी है, वो बोलती भी है और वो एक्शन भी लेकर दिखाती है। तो अगर आपका ऑडियंस इस समय आपको बोलकर और एक्शन के साथ ये बता रहा है कि हमें ऑथेंटिक चीज़ें ही देखनी हैं, हमें ऑथेंटिक चीज़ें दिखाइए, क्रिएटिव लिबर्टी के नाम पर आप हमें तोड़ मरोड़ कर मत दिखाइए, क्यों? क्योंकि हम पढ़ चुके हैं चीज़ें, हम देख चुके हैं चीज़ें, तो you can not fool us any more. So अगर ऑडियंस ये बोल रही है तो मान लीजिए ना उनकी बात, उन्हीं के लिए तो बना रहे हैं, तो फिर जिम्मेदारी उनके प्रति हुई ना। मैं ये बोलूँ कि मैं ये दिखाना चाहता हूँ तो मेरी जिम्मेदारी सिर्फ मेरे प्रति है, नहीं, as film maker, as cinema maker मेरी जिम्मेदारी मेरी ऑडियंस के प्रति है। तो मेरी ऑडियंस जो चीज़ को मना कर रही है कि मुझे नहीं देखना, तो मत बनाइए उसको, फिर ऑथेंटिकली बनाइए। और डिसअपॉइंटमेंट तभी आता है कि जब हमारे जो फिल्म मेकर्स हैं वो इस जिम्मेदारी से भागते हैं।
वो ये बोलते हैं कि ये entertainment बिजनेस है, डेफिनेटली है, but it is reflecting on the business now. So understand you are into entertainment business, so then entertainment comes first and business comes second. So if you have entertained the audience, business will come automatically.
Right.
So that is what they are for there. I think people are faltering कि वो बिजनेस पार्ट को इतना समझ रहे हैं कि हम लोग बस कुछ ना कुछ करके बिजनेस कर लेंगे, वो अब और वो ऑडियंस ने बता दिया कि भाई नहीं करने देंगे, तो करना तो उन्हीं से है। सो I think
लेकिन, अ, लोगों का यही कहना है कि you know हम सीता के रूप में कृति को नहीं देख सकते, इसलिए क्योंकि हमने उनको मॉडर्न, मॉडर्न, अ, रोल्स प्ले करते हुए देखा है, या हम Prabhas को उस, अ, राम के किरदार में नहीं देख सकते, या सैफ अली खान को रावण के किरदार में नहीं देख सकते। कितना जस्टिफाई करता है ये, because you know as an artist, as an actor उनका तो काम है काम करना, वो अलग-अलग किरदार प्ले करेंगे, लेकिन लोगों का ये कहना कि हम उनको सीता के रूप में नहीं देख सकते, कहाँ, कहाँ ये लाइन जो है वो कहाँ आ जाती है? What do you feel?
नहीं, इसमें मेरा विचार ये है कि अ, इस वजह से कि हमने उनको मॉडर्न अवतार में देखा है वो वैसे एक्सेप्ट नहीं होंगे, मैं उससे अ, बिल्कुल अग्री नहीं करता हूँ। एक्टर का काम होता है जैसे अ, जैसा भी किरदार हो, जैसा पात्र हो, वैसा गढ़ना। अगर वो वैसा नहीं गढ़ रहे हैं तो फिर वो एक्टर की गलती, या तो अ, उन्हें ब्रीफ सही नहीं किया गया है, रिसर्च सही नहीं है। तो आप केवल अगर वो स्क्रीन पे कम अक्रॉस नहीं हो रहा है तो केवल चार लोग ही उसके ज़िम्मेदार हो सकते हैं, कहानी, पटकथा, आपका डायरेक्टर, आपके खुद स्वयं एक्टर्स और जिन्होंने भी वो फिल्म बनाई है। इसके अलावा किसी को दोष नहीं दिया जा सकता। दूसरी बात, ये एक्टर का धर्म है एज एन एक्टर कि जो भी दिया गया है उन्हें, उसे वो ऑथेंटिकली पर्दे पर लेकर आएँ। अगर वैसा नहीं हो रहा है so then they have faltered somewhere and it is fine to falter, it is okay, everybody is human, we can do errors. अगर हमने एरर किया है, अगर हमने गलती की है, मान लें, एक्सेप्ट कर लें और उसको सॉरी बोल दें और कोशिश करें कि आप आगे बेहतर काम करें। दूसरी बात कि जब भी हम इस तरह के किरदार उठाते हैं तो फिर ना, एज एन एक्टर बात कर रहा हूँ कि अगर हम इस तरह के कैरेक्टर्स करते हैं जहाँ पर हम हमारे देवी देवताओं को, हमारी संस्कृति को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उनमें से किसी चीज़ को पोर्ट्रे कर रहे हैं, तो ये मेरी जिम्मेदारी है as an actor to research about it. ये मेरी जिम्मेदारी है as an actor to be authentic about it. ये जिम्मेदारी है मेरी एज एन एक्टर कि मैं उसमें एटलीस्ट उतनी ऑनेस्टी लेकर आऊँ कि सामने वाला ये ना बोले कि आपने ना इसके बारे में ना पढ़ा है ना जाना है। एटलीस्ट उतना भर तो करूं। फिर एज ह्यूमन मैं कोई गलती कर सकता हूँ, it is fine, पर मैं अपनी सोच और अपने भाव में तो गलती ना करूं। वो एज एन एक्टर भी मेरा फ़र्ज़ है, एज अ भारतीय भी मेरा फ़र्ज़ है, दोनों तरीके से वो मेरा फ़र्ज़ है। जब मैं श्री राम या हमारे कोई भी पौराणिक कथाएं हैं उन्हें मैं पर्दे पर करने की कोशिश करता हूँ।
लेकिन अब पहले तो आ, पहले तो मेकर्स ने इस बात से इनकार कर दिया कि हमने Ramayan पर, हमने कभी नहीं कहा कि हमने Ramayan बनाई है। उसके बाद में अब फिल्म के डायलॉग्स को चेंज करके उसको वापस से रिलीज़ करना थिएटर में, क्या लगता है ऑडियंस के मन में वो जगह फिर से फिट कर पाएगी जो you know वो लूज़ कर चुके हैं ऑलरेडी?
अगर मेरी मेरी दृष्टि में, अगर सिंपली एज एन ऑडियंस बात करूं, अगर गलती हो गई और क्षमा मांग ली गई होती, सॉरी बोल देते, जेन्युइनली सॉरी बोल देते कि हमसे गलती हो गई इंसानी तौर पर और हम हमारी त्रुटि हो गई, हमें माफ़ कर दीजिए और हम आगे से गलती नहीं करेंगे और हम आगे से ज़िम्मेदारी से काम करेंगे, तो जनता ना माफ़ कर देती। हमारी जो जनता है ना वो बहुत बड़ा दिल है उसका, और ये हमारी संस्कृति में लिखा है, ये हमारी संस्कृति का हिस्सा है कि हम त्रुटियों को क्षमा कर देते हैं। हमारे देवी देवता क्षमा कर देते हैं, हमसे कोई गलती होती है हम मांग लेते हैं माफ़ी, वो हमें माफ़ कर देते हैं। उतना कोमल दयालु हृदय उनका, श्री राम से माफ़ी मांग लेते हैं हम, वो माफ़ कर देते हैं हमको, हमारी गलतियों को, बच्चों की तरह। तो यदि ऑथेंटिकली ना माफ़ी मांग ली जाए अपनी गलती के लिए, मेरा ऐसा मानना है, तो ना चीज़ें बेहतर होती हैं, बजाय इसके कि आप एक्सक्यूज़ देना शुरू करें कि हमने तो ये सब कुछ करा ही नहीं, हमने तो ऐसा बनाया ही नहीं, फिर हम फिर जब ऐसा बनाया ही नहीं और आप उसके लिए अगर आप ज़िम्मेदार नहीं हैं तो फिर चेंज क्यों कर रहे हैं? तो फिर इसका मतलब है कि आप गलत थे, आपको पता है, इस बात का एहसास है, इसीलिए आप चेंज कर रहे हैं। क्यों चेंज कर रहे हैं? क्यों? क्योंकि मुखालफत हो गई। क्यों? क्योंकि लोगों ने बोल दिया सामने से कि हमें नहीं देखना है, आपने गलत गलत बनाया है। तो अगर बोल दिया है और आप मान ही रहे हैं तो फिर सही तरीके से मान ही लीजिए, सॉरी बोल दीजिए और लोगों से हाथ जोड़ लीजिए। मैं मतलब ये मेरा मानना है कि अगर मुझे ऑनेस्टली ये बोला जाता कि हमसे त्रुटि हो गई है, ये मेरी अपनी बात है, त्रुटि हो गई है, we are really sorry for it, हमारा बहुत सारा पैसा लग गया है, अगर हमारा पैसा आप बचा सकते हैं, श्री राम के नाम पर बता बचा दीजिए, तो शायद मैं जाके टिकट खरीद के देख दोबारा देख लेता, सिर्फ श्री राम के नाम पर। क्यों? क्योंकि उन्होंने जनरली माफ़ी मांग ली, तो वो कर लेते इससे अच्छा। तो त्रुटि चेंज करना, ये सब करना, these are all I think these these things do not work any more. अब ना uh, जनता मूर्ख बनती नहीं है, वो बहुत होशियार है, हम सब उसका हिस्सा हैं, तो हमें कोशिश भी नहीं करनी चाहिए कि we should fool the audience, we should be true and honest to the audience. I think that's what I feel.
As an audience अगर आप बात कर ही रहे हैं तो what is Adipurush to you?
A bad depiction of Ramayan, uh, a half-hearted depiction of Ramayan, a completely non-researched uh, depiction of Ramayan. Uh, that's about it. Hmm.
Okay, Hindu सेना ने you know film पर हाई कोर्ट में केस दर्ज किया है, कहा है कि फिल्म को रोकना चाहिए क्योंकि इससे जो यूथ है उसको गलत Ramayan के बारे में गलत नॉलेज मिलेगा। What do you want to say?
ये सब आफ्टर मैथ है चीज़ों का। I think जो होना था ना वो सब हो गया है। आ, मतलब बैन कर लें ना कर लें, लोगों ने तो रिजेक्ट कर ही दी फिल्म, लोगों ने तो ये बता ही दिया कि हमको इस तरह का नहीं देखना है। ऑलरेडी उन हो चुका है सब जो मेरे हिसाब से होना चाहिए था। एंड now it's each, सबकी अपनी अपनी सोच है, जिसे जो ठीक लगे वो करें। अ, अगर उन्हें लगता है कि उन्हें, मुझे ऐसा लगता है कि कोई भी ना फिल्मकार या अ, कोई भी अ, जो सिनेमा मेकर है वो ना जानबूझकर ख़राब फिल्म बनाने नहीं निकलता है। वो तो ये सोचकर निकलता है ना कि मैं अच्छी फिल्म बनाऊंगा और अच्छे से लोग देखेंगे, बड़ी हिट होगी। मेरे हिसाब से लोगों को ये सोचकर फिल्म बनाना बंद कर देना चाहिए कि हम जो ये इस समय हिंदू सेंटिमेंट चल रहा है उसको इनकैश करने के लिए हम फिल्म बना लेंगे। तो अब जो है ना वो हिंदू सेंटिमेंट ने एकदम क्लियर कर दिया है कि आप हमें मूर्ख मत बनाइए। अगर आप हमारे लिए ना पाँच करोड़ की, दो करोड़ की, डेढ़ करोड़ की भी फिल्म बनाएंगे जो हमारे सेंटिमेंट्स को ऑथेंटिकली दिखाती है, तो हम उसको केरला स्टोरी और कश्मीर फाइल बना देंगे। लेकिन अगर आप हम, हम हमारे सामने हज़ार करोड़ की भी फिल्म लेकर आएंगे और जो हमारे सेंटिमेंट्स के साथ में ता, ताल्लुक़ नहीं रखती है, जो हमारे सेंटिमेंट्स को ऑथेंटिकली केटर नहीं करती है, हम उसे नहीं देखेंगे।
ओके, लास्टली you know पहले भी फिल्में आई हैं you know जो उन Ramayan के कैरेक्टर्स पर बेस्ड है, जैसे श्री राम अ, जी का जो सादगी है वो वो तो कौन सी फिल्म में नहीं दिखाया है, जैसे हम साथ साथ हैं या फिर हम आर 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 ले लें, कैरेक्टर्स को जो पेश करता है, लेकिन उनके मेकर्स ने कभी नहीं कहा कि हम Ramayan अ, से you know inspire होकर किसी कैरेक्टर को ले रहे हैं या उससे इंस्पायर होकर फिल्म को बना रहे हैं। Do you think Adipurush के मेकर्स से ये गलती हो गई, उनको इसे एक एंटरटेनिंग फिल्म बताकर रिलीज़ करना चाहिए था, ना कि ये बोलकर कि हम Ramayan अ, बनाकर आपके सामने पेश कर रहे हैं?
नहीं, मतलब आप बना रहे हैं तो बना रहे हैं ना, और उसमें एंटरटेनिंग फिल्म तो Ramayan भी बनती है, तो आप एंटरटेनिंग राम एंटरटेनिंग है Ramayan, महाभारत एंटरटेनिंग है, इससे बड़ा ब्लॉकबस्टर स्क्रिप्ट ही नहीं है कोई।
बिल्कुल।
अगर हम उस स्क्रिप्ट को, जैस उस कहानी को, Ramayan को एज it is जैसी है वैसा दिखा देते, उससे बड़ा ब्लॉकबस्टर कुछ नहीं है। मैं बोलता हूँ श्रद्धा भाव साइड में छोड़ दीजिए आप, अ, सब चीज़ें जो सेंटिमेंट्स हैं उनको हम साइड में रख देते हैं। मैं केवल एज अ स्क्रिप्ट बात करता हूँ। Ramayan की स्क्रिप्ट को अगर एज it is उतार दिया जाए पर्दे पर, उससे बड़ा ब्लॉकबस्टर हो ही नहीं सकता। क्यों नहीं हो सकता? हमारी जितनी ब्लॉकबस्टर सिनेमा बनी है वो Ramayan या महाभारत से ही इंस्पायर्ड है। हमारे सारे कैरेक्टर्स Ramayan या महाभारत से ही इंस्पायर्ड हैं। हमारा जो हीरो होता है वो या तो कृष्ण होता है, वो या तो राम होता है। इन दोनों के ही तत्व हमें हमारे हर हीरो के अंदर नज़र आते हैं, तो हम उन्हीं से इंस्पायर होकर करते हैं। हमारा हर विलन या तो कंस होता है या तो रावण होता है। हमारे और कोई कहानी, हमारी या तो हीरोइन सीता होती है या तो हमारे किसी स्क्रिप्चर से निकली हुई देवी देवताओं से जुड़ी हुई उसकी कोई कहानी होती है, तो हम वहीं से तो इंस्पायर होकर लिखते हैं सारी कहानियाँ, क्योंकि वही है हमारा बेस संस्कृति का, वहीं से हम जीवन जीते हैं, सारे जीवन पद्धति वहीं से, लोग वहीं से आते हैं। तो ये बोलना कि हम इसको एज एन अलग अलहदा तरीके से एंटरटेनिंग फिल्म बना देते, आई थिंक वो सब I don't think so, I don't adhere to it. Authentic बना दे आप Ramayan को, वो ब्लॉकबस्टर है अपने आप में।
Alright, thank you so much Ashish, और बहुत बहुत अच्छा लगा हमें आपसे बात करके। लेकिन मैं जानना चाहूँगी ये भी कि you know Siya Ke Ram में राम प्ले करने के बाद में कितना सोचना पड़ता है अब किरदार को किसी भी निभाने के लिए?
नहीं, आजकल आई थिंक मैंने जैसे बोला ना कि ऑडियंस बड़ी इवॉल्व हो गई है आजकल, और वो ना उनमें पता है कि वो एक्टर हैं और वो इस तरह का काम कर रहे हैं या अब नया किरदार करेंगे, तो I think audience is very much evolve right now. और हाँ, बस ये ध्यान, मतलब मैं एज अ इसलिए नहीं क्योंकि मैंने राम प्ले किया है, इसलिए क्योंकि वो मेरा अपना व्यक्तिगत मत है कि जो भी आप करें, कुछ भी आप करें, क्यों? क्योंकि आप पब्लिक फोरम में हैं, आप कर रहे हैं, तो जिम्मेदारी से करें उसे और उसका वहन भी जिम्मेदारी के साथ करें।
Alright, thank you so much, thank you, thank.